हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल साहिल एजुकेशन में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं IGNOU मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी एमए, सब्जेक्ट है MHD-03, important questions for December MHD-03। इसका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, जिसका पहला क्वेश्चन है, आंचलिक उपन्यास की विशेषताओं के आलोक में मैला आंचल का मूल्यांकन कीजिए अथवा मैला आंचल की भाषा की सृजनात्मक पर प्रकाश डालें। मैला आंचल की भाषा की सृजनात्मकता पर प्रकाश डालें। दूसरा क्वेश्चन, औपनिवेशिक शिल्प की दृष्टि से गोदान का मूल्यांकन कीजिए अथवा गोदान का प्रतिपाद स्पष्ट कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है, बाणभट्ट की आत्मकथा के रचनात्मक उद्देश्य पर प्रकाश डालें। बाणभट्ट की आत्मकथा के रचनात्मक उद्देश्य पर प्रकाश डालें अथवा बाणभट्ट की आत्मकथा के शिल्प पक्ष पर विचार कीजिए अथवा बाणभट्ट की आत्मकथा आत्मकथा है या उपन्यास, कृति की संरचना के आधार पर इसका उत्तर दीजिए। चौथा क्वेश्चन है, गोदान में चित्रित किसान नारी पात्रों की चारित्रिक विशिष्टताओं का विवेचन कीजिए अथवा गोदान में किसानों के जीवन और उनकी वेदना को किस प्रकार अभिव्यक्त किया गया है, सोदाहरण उत्तर दीजिए। अथवा गोदान के प्रमुख स्त्री पात्रों की निर्मित को ध्यान में रखते हुए नारी जीवन के प्रति प्रेमचंद की दृष्टि का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। पांचवा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आंदोलन के परिप्रेक्ष्य में गोदान का मूल्यांकन कीजिए अथवा मैला आंचल या पुरस्कार कहानी या बाणभट्ट की आत्मकथा या तिरिछ कहानी के शिल्पगत वैशिष्ट्य पर विचार कीजिए।
छठा क्वेश्चन है, कर्मनाशा की हार का प्रतिपाद स्पष्ट कीजिए या कहानी कला की दृष्टि से पिता कहानी की समीक्षा कीजिए। सातवां क्वेश्चन है, दलित जीवन के संदर्भ में ठाकुर का कुआं कहानी का मूल्यांकन कीजिए। आठवां क्वेश्चन है, कुत्ते की पूंछ के कथ्य और शिल्प पर विचार कीजिए। नौ नंबर का क्वेश्चन है, धरती धन ना अपना ज्ञानों और काली की प्रेम कथा का दुखांत है या दलित जीवन का दस्तावेज, इस कथन पर अपना मत प्रस्तुत करें। दसवां क्वेश्चन है, किन्हीं दो पर टिप्पणियां लिखिए। भोला राम के जीवन में व्यंग्य, भोला राम के जीवन में व्यंग्य, सिक्का बदल गया का प्रतिपाद, ठाकुर का कुआं का कथ्य, ज्ञानों का चरित्र, गोदान का होरी, मैला आंचल में लोक संस्कृति, पाजेब में बाल मनोविज्ञान। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आप तक।